नमस्कार दोस्तों, ssc gd 2024 से रिलेटेड एक बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है कि आपकी फिजिकल के लिए नोडल एजेंसी का जो सिलेक्शन किया जाना था, उसके लिए जो बिड ऑर्गेनाइज की गई थी, उसकी ओपनिंग और क्लोजिंग डेट जो है उसके अंदर एक बड़ा बदलाव फिर से कर दिया गया है। पहले आपकी जो ये तारीख थी ये 19 जून 2024 रखी गई थी, लेकिन अब नए आदेश के अनुसार, नए नोटिस के अनुसार इस 19 तारीख को बदलकर 26 जून 2024 कर दिया गया है। हालांकि इसके बारे में मैंने आपको अपनी कल की वीडियो में बहुत क्लियर शब्दों के अंदर बता दिया था, जिसे आप यहां पर सुन भी सकते हैं।
अभी तक ये भी डिसाइड नहीं है कि आपका जो, अ, फिजिकल है वो कौन सी एजेंसी करवाएगी, क्योंकि यहाँ पर एक न्यूज निकल के ये भी आई थी कि जितनी भी एजेंसियां हैं वो यहाँ पर डिनाई कर रही हैं कि हम R F I D and chip के साथ यहाँ पर ये जो है आपका जो फिजिकल है ये हम कंडक्ट नहीं करवाएंगे। कोई भी फोर्स यहाँ पर इंटरेस्ट आपका फिजिकल लेने के लिए नहीं दिखा रही है, इसीलिए आपका जो ये बिड ओपनिंग डेट से बार बार आगे सरकाई जा रही है।
देखिए, जब तक कि कोई भर्ती कंप्लीट अपने आप में नहीं हो जाती, यानी कि ज्वाइनिंग प्रोसेस जब तक कंप्लीट नहीं हो जाता, तब तक आप उस भर्ती को कंप्लीट नहीं कह सकते। अभी मान लेता हूं एक बार कि आपका जो रिजल्ट है वो जून महीने के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा, आपको पता भी लग जाएगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है, आपके स्टेट की जो कट ऑफ है वो यहाँ पर क्या गई है। लेकिन उसके बाद अगर बात आकर अटक गई फिजिकल के ऊपर कि आपका एक साल तक फिजिकल ही नहीं कंडक्ट करवाया जा रहा है, सो इस कंडीशन के अंदर आप क्या कहेंगे? क्या इस भर्ती को आप कंप्लीट मानेंगे, आधी भर्ती मानेंगे, या आपके लिए भर्ती कोई मायने रखेगी या नहीं रखेगी? सो जब तक इस भर्ती की ज्वाइनिंग आपको नहीं मिल जाती तब तक इस भर्ती का कोई भी मायना आपके लिए नहीं है, कोई भी वजूद आपके लिए नहीं है। सो यहाँ पर आपने पीछे बहुत सारी ऐसी भर्तियां देखी होंगी, चाहे जहां तक मुझे याद आ रहा है शायद सीआरपीएफ या सीआईएसएफ की भी एक भर्ती थी जिसके अंदर फिजिकल के लिए बच्चों का बुरा हाल हो गया था कि सर एक बार फिजिकल तो कंडक्ट करवाओ, कब आपकी फिजिकल होगा। इवन उनकी फिजिकल जो डेट है वही निकाल कर नहीं दी थी। तो कहीं अगर ऐसा आपके साथ हो गया कि आपकी वैकेंसी बढ़ गई है, आपका रिजल्ट आ गया है, लेकिन आपका जो फिजिकल है वही कंडक्ट नहीं करवाया जा रहा है, इसके अलावा नई भर्ती आ गई है, नए भर्ती का एग्जाम भी ले लिया गया है, तब तक भी अगर आपका फिजिकल नहीं हुआ तो इस कंडीशन के अंदर आप यहां पर क्या करेंगे? सो देखिए, जैसा कि मैंने रीजन आपको बता दिया है कि कोई भी एजेंसी यहां पर आपका फिजिकल लेने के लिए इस वक्त तैयार नहीं है। और जैसा कि बात की जा रही थी कि सीआरपीएफ आपका पुराने जैसे तरीके से लेती थी उसी तरीके से आपका जो है फिजिकल कंडक्ट करवाया जाए, तो वो भी यहां पर पॉसिबल नहीं है, क्योंकि यहां पर अगर ये पॉसिबल होता तो यहां पर आपकी नोडल एजेंसी की बिड की जो ओपनिंग क्लोजिंग डेट्स हैं वो बार-बार फ्रीक्वेंटली चेंज नहीं की जाती। एक बार में ही सीआरपीएफ को मौका देकर उसी को ही कह दिया जाता कि तुम यहाँ पर फिजिकल कंडक्ट करवाओ। अब यहाँ पर अगस्त से पहले किसी भी हालात के अंदर आप मानकर चलिए आपका फिजिकल कंडक्ट नहीं करवाया जा सकता, और अगस्त भी यहां पर एक टेंटेटिव आइडिया लगाया जा रहा है। अगर ये 26 तारीख की डेट आगे बढ़कर जुलाई में चली गई तो उसके बाद किसी के पास कोई भी यहां पर एक उम्मीद या कोई भी टेंटेटिव डेट्स कि कब आपका फिजिकल, कंडक्ट करवाया जा सकता है, उसका कोई भी यहाँ पर आपके पास लॉजिक नहीं रहेगा, क्योंकि उसके बाद किसी को पता ही नहीं होगा कि आपका फिजिकल आखिर में होगा भी या नहीं होगा। हालांकि ये सारी जो चीज़ें हैं ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दी थी कि ये पहले आपकी सिलेक्ट होनी चाहिए थी, एग्जाम कंडक्ट करवाने से पहले डिसाइड होनी चाहिए थी, लेकिन गवर्नमेंट की लापरवाही का नतीजा है जिससे कि सारे जो कमीशंस हैं, जो डिपार्टमेंट्स हैं, जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स हैं, ये सारे के सारे जो इस चीज़ में काम करते हैं, इस चीज़ को एक सिस्टमेटिक ढंग से ऑर्गेनाइज करते हैं, वो अपना काम ढंग से नहीं कर रहे हैं, लापरवाही कर रहे हैं, और उसी का खामियाजा यहाँ पर जो कैंडिडेट्स हैं उनको यहाँ पर भुगतना पड़ता है। अब इस भर्ती का मेरी तरफ से तो मैं दी एंड ही बोलूँगा, क्योंकि इतनी बार जो इसकी बिड ओपनिंग डेट्स चेंज हुई हैं, तो यहाँ पर मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं ये यहाँ पर पेच फंसा देंगे आपका फिजिकल के अंदर लाके। अभी आप रिजल्ट का रोना रो रो के रिजल्ट निकलवाया है, अब रिजल्ट अगर दे देंगे तो आप फिजिकल के लिए फिर बहस करोगे, फिर फिजिकल के लिए ट्विटर पे जाओगे, फिर फिजिकल के लिए हम इनसे रिक्वेस्ट करेंगे, फिर फिजिकल के बाद अब मेडिकल नहीं होगा, मेडिकल के बाद फिर इनकी फाइनल कट ऑफ नहीं आएगी, फिर इनकी ज्वाइनिंग नहीं आएगी। यानी कि भर्ती अपने आप में एक सिस्टमेटिक चलने के बजाय वो कहते हैं ना टूटी फूटी पहिए वाली गाड़ी हो गई है, जो जब मन करे दो कदम चल लेती है और फिर एक टायर टूट जाता है और फिर खड़ी हो जाती है। सो यहाँ पर मेरी तरफ से मैं तो यही बोलूँगा कि इस भर्ती का दी एंड है, अपना अगर होता है ठीक है, नहीं होता है तो ठीक है। अब देखी जाएगी कि अगर 26 तारीख को अगर इनकी बिड हो जाती है, बिल्कुल सिलेक्शन हो जाता है, तब भी आप मानकर चलिएगा फिजिकल कंडक्ट होने होने में अगस्त हो जाएगा, नई भर्ती यहाँ पर आपकी आ जाएगी। सो अगस्त से पहले तक बेफिक्र रहिए, कोई आपके पास काम नहीं है, आराम से अपना तैयारी करते रहिए, आराम से अपनी नई भर्ती की तैयारी करते रहिए और इस भर्ती की भी अपनी फिजिकल में लगे रहिए, जब होना होगा जब हो जाएगा। बट मेरी तरफ से the SSC GD 2024 the end of the game यहाँ पर हो चुका है, क्योंकि जिस हिसाब से परमा जो प्रशासन है, जिस हिसाब से जो डिपार्टमेंट है वो यहाँ पर कीड़ी की चाल चल रहा है, तो लगता नहीं है कि अपनी मंजिल पर बहुत जल्दी से इस भर्ती को पहुंचा पाएंगे। और यहाँ पर जो ये वैकेंसीज वगैरह इंक्रीज हुई हैं, इसमें एसएससी का भी मैं योगदान नहीं मानता, क्योंकि डिपार्टमेंट्स ने उनको अपनी जो है लिस्ट पकड़ाई है कि भाई मेरे मेरे को मेरे 100 आदमी चाहिए फोर्स के अंदर, तो तुम मुझे ये लिस्ट के अंदर SSC gd के थ्रू 100 आदमी भर के दे दो। एसएससी ने वो लिस्ट आगे निकाल दी, भाई 100 आदमियों की और ज़रूरत आ गई है, 100 की लिस्ट पहले आ गई थी, इसलिए अब इतनी वैकेंसीज आपकी और बढ़ गई हैं। सो यहाँ पर डिपार्टमेंट्स का सारा खेल है, जिन्होंने वैकेंसीज दी हैं। एसएससी तो सिर्फ यहाँ पर उनसे लिस्ट लेके आप तक उनको अपडेट करके पहुंचाइए, बस इतना ही काम है। सो यहाँ पर अब जानना यह है कि रिजल्ट कब होगा और बिड का यहाँ पर क्या कुछ सीन रहेगा, कब तक नोडल एजेंसी सिलेक्ट हो जाएगी, इसका बड़ा खेल अब आगे देखने को मिलेगा कि क्या खेल यहाँ पर अब M H S C P F आपके साथ खेलती है। लेकिन होप फॉर द बेस्ट कि आपके साथ अच्छा ही किया जाए और जल्दी से जल्दी आपका फिजिकल करवा के, मेडिकल करवा के भर्ती को एक तरफ किया जाए। Thank you so much, नमस्कार।